Awakening with Brahmakumaris.
Om Shanti Awakening with Brahmakumaris में आज फिर आप सबका स्वागत। इन दिनों हम बात कर रहे हैं मेंटल इलनेस की। माइंड मैटर्स की हमारी श्रृंखला में हमें बहुत सारे ईमेल्स भी आ रहे हैं। पिछली बार हमने बात की थी बाइपोलर डिसऑर्डर की और आज हम बात करेंगे स्किज़ोफ्रेनिया की। क्या है ये बीमारी, क्या है इसके सिम्टम्स और किस तरह के इलाज संभव है? बात करने के लिए हर बार की तरह हमारे साथ है Brahmakumaris सिस्टर शिवानी और जाने माने साइकियाट्रिस्ट डॉक्टर अवधेश शर्मा। दोनों का स्वागत। ओम शांति।
ओम शांति।
स्किज़ोफ्रेनिया जो नाम है डॉक्टर शर्मा, वो हम सबने सुना है, लेकिन बहुत ज़्यादा हमें नहीं समझ में आता है एक आम आदमी की उसमें देखें। आपसे ये जानना चाहेंगे कि ये क्या सचमुच में इस टाइम पे प्रेवलेंट है और क्या है इसके symptoms, what exactly happens?
Prevalent है और एक से दो प्रतिशत एडल्ट्स को आ, हर समय ये प्रॉब्लम है। यानी आज के समय में अगर सिर्फ भारत की बात करें तो करीबन डेढ़ से दो करोड़ लोगों को इस समय इस प्रॉब्लम के सिम्टम्स हैं।
ओके.
और क्योंकि ये लंबी प्रॉब्लम है और होने के बाद काफ़ी देर तक चलती है, अगर उसको हम जल्दी ना सही कर पाएँ तो, और एक मेजर मेंटल इलनेस जिसको कहा जाता है, इन अ वे इसको प्रोटोटाइप ऑफ मेंटल इलनेस कहा जाता है, क्योंकि जब कोई व्यक्ति से कहें कि you are out of your mind, तो उसके मन के अंदर जो विचार आते हैं वो इस तरह की प्रॉब्लम के आते हैं जहाँ पे कि वो सही रूप से सोच नहीं सकता या उसे कई तरह के भ्रम होते हैं, इल्यूजन्स, डिल्यूजन्स, हेलुसिनेशंस, यानी वो चीज़ें महसूस करना जो नहीं है, या दूसरों के बारे में या अपने बारे में या अपने शरीर के बारे में उसे इस तरह की कन्विक्शन हो जाती है कि जैसे वो सच्चाई है, हालांकि असल में सच्चाई नहीं होती। उसकी वजह से उसके शरीर पर बहुत असर पड़ता, उसकी रिलेशनशिप्स पे असर पड़ता है, उसके काम पे असर पड़ता है।
मतलब जो भ्रम होना, इल्यूजन्स बेसिकली जो है जब हो रहे होते हैं वो स्किज़ोफ्रेनिया उसे कहा जाता है, जब ये होना शुरू हो जाए।
मान लीजिए कोई व्यक्ति कहता है कि मेरे आसपास कैमराज लगे हुए हैं और मैं जहाँ भी जाता हूँ मेरे को लोग फॉलो करते हैं, पीछा करते हैं और मेरी सारी बात दूसरों को रिले कर देते हैं, और उसकी वजह से जो मुझे मिलता है वो मुझे उस रूप से देख के कोई अलग तरह का मैसेज देता।
हम्म।
या कोई व्यक्ति कहता है कि मैं जब बैठा हूँ तो मुझे कुछ आवाज़ें सुनती हैं जो लोग मुझे बताते हैं कि मेरे आसपास क्या हो रहा है, या वो मुझे बताते हैं मुझे क्या करना है, और वो आवाज़ें उसके लिए ऐसी ही सच हैं जैसी मैं आपसे बात कर रहा हूँ, और वो किसी और को सुनती नहीं है। या उसे लगता है कि चौथे मकान में मेरे घर से लोग मेरे बारे में बातें कर रहे हैं, उनको पता लग रहा है कि मैं अपने घर में क्या कर रहा हूँ, और क्योंकि उनको पता लग रहा है और वो मेरे खिलाफ हैं तो वो मुझे हार्म कर देंगे, या मेरे खाने में कोई जहर मिला रहा है जिसकी वजह से मेरे शरीर पर असर हो रहा है, या मुझे ये लग जाता है कि मैं दूसरों की बातें उसके कहे बिना उसके मन में जो चल रही हैं वो पढ़ सकता हूँ, या मेरी बातें दूसरा व्यक्ति मेरे कहे बिना उसे पता लग जाती हैं।
हम्म हम्म।
तो उस वजह से वो हमेशा एक जगह पर रहकर अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि वो घबराया हुआ है कि ये जो माहौल है इस माहौल में मैं अकेला हूँ और जैसे कि जैसे पूरा का पूरा ब्रह्मांड लोगों के साथ मिलकर मेरे खिलाफ है, और उस वजह से वो बाहर नहीं निकलना चाहता।
घबराए।
कई बार लोग अपने आप को पर्दों में ढक लेते हैं, कमरे में बंद हो जाते हैं, किसी से मिलना नहीं चाहते, या ये सोच के कि दूसरा व्यक्ति मुझ पर अटैक ना कर दे, कई बार थोड़े वायलेंट हो जाते हैं। हालांकि एक और सच्चाई है कि आमतौर पे मेंटल इलनेसेस के जो पेशेंट्स हैं, इंक्लूडिंग स्किज़ोफ्रेनिया के, उनमें नॉर्मल सोसाइटी में जितनी वायलेंस है एज अ ग्रुप उससे कम पाई जाती है।
हम्म।
वो व्यक्ति अनलेस एक्सट्रीम सिचुएशन हो तो वो वायलेंट नहीं होते, लेकिन इसकी वजह से क्योंकि वो फोकस नहीं कर पा रहे, अपने में ही खोए हुए हैं, अपने आप को ही प्रोटेक्ट करने में लगे हुए हैं, तो बाहर वालों से उनका मिलना भी कम हो गया, बाहर जाना भी कम हो गया, अपना ध्यान रखना भी कम हो गया, दिनों दिन नहाए ही नहीं है, कब सो रहे हैं, कब जा रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कई बार उनको ये भी बड़ा कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि अपनी दुनिया में खोए हुए हैं।
हम्म।
तो उस वजह से आपको ऑब्वियसली देखने में भी वो व्यक्ति जो है वो कई बार जैसे अपने में ही बातें कर रहा है, आ, ऐसे जैसे कि किसी से बात करके उसको रिस्पॉन्ड कर रहा है, या हर चीज़ में उसको कुछ ना कुछ शक की नज़र से दिखाई दे रहा है,
और उसके लिए वो रियल हो रहा है।
उसके लिए वो चीज़ उतनी ही रियल है जितनी मेरी आपसे बैठ के इस समय गुफ्तगू करना।
हम्म। होता क्या है ये, what really happens? हमारे दिमाग में कुछ परिवर्तन होने शुरू हो जाता है केमिकल्स का।
स्किज़ोफ्रेनिया एक ऐसी बीमारी है जिसमें कि डेफिनेटली ब्रेन के अंदर कुछ चेंजेस अब हम देखते हैं होने शुरू हो जाते हैं। ब्रेन के कुछ हिस्से हैं जिनसे कि हम अपने आसपास की दुनिया को समझते हैं, इंटरप्रेट करते हैं, उसमें बदलाव आना शुरू हो जाता है। आ, जो चीज़ हम सुनते हैं, जैसे एग्जाम्पल है कि कुछ ऐसी आवाज़ें हैं जो कुत्ते सुन सकते हैं, हम नहीं सुन सकते, लेकिन इस व्यक्ति को वो आवाज़ें ऐसे लगती हैं जैसे कि नॉर्मल है, हालांकि असल में किसी और व्यक्ति के लिए नहीं है। तो ब्रेन जो है वो चीज़ों को मिस इंटरप्रेट कर रहा है। ब्रेन के कुछ केमिकल्स में कमी आनी शुरू हो जाती है। आ, कुछ हद तक स्किज़ोफ्रेनिया एक जेनेटिक प्रॉब्लम भी है, इन द सेंस कि जिनकी फैमिली में इस तरह की प्रॉब्लम है उनमें ये होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं एक बात बिल्कुल क्लियर करना चाहूँगा कि अगर एक व्यक्ति की फैमिली में कोई प्रॉब्लम है, ज़रूरी नहीं है कि उसके आगे सब व्यक्तियों को होगी, परसेंटेजेस ज़रूर बढ़ जाती हैं। यानी जैसे कि जनरल पॉपुलेशन में मैंने कहा एक से दो परसेंट है, अगर किसी के फैमिली में एक व्यक्ति को, फादर को, मदर को, ब्रदर को है, तो वो बढ़ के छः से आठ परसेंट हो जाती है, यानी सोलह में से एक व्यक्ति को होगी। लेकिन बाकी ऐसी पंद्रह फैमिलीज जिनमें कि फैमिली में भी हिस्ट्री है उनको नहीं होगी। तो जब तक सिम्टम्स ना आए तब तक हमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है अगर किसी एक व्यक्ति को भी है। दूसरी जो इशू आता है कि क्योंकि ये आमतौर पे एडोलेसेंस या अर्ली एडल्टहुड में शुरू होती है, तो व्यक्ति की समझने की, व्यक्ति की पढ़ाई करने की, व्यक्ति की नए संबंध बनाने की या परिवार में ही रहने की जो ताकत है वो कम होनी शुरू होती है और बाद में शायद बिल्कुल ही वो कई बार विड्रॉ कर जाते हैं।
हम्म।
तो उस वजह से जो नॉर्मलसी आनी चाहिए इस उम्र में, और परिवार कई बार प्रोजेक्ट करते हैं कि अब मेरा बेटा या बेटी पढ़ रहे हैं, आगे जाके ये बनेंगे, वो एकदम कम होना शुरू हो जाता है। उनको समझ ही नहीं आता कि ये बात क्या हुई, और उस कारण से भी कई बार इन सिम्टम्स को हम पूरी तरह से ध्यान नहीं देते क्योंकि हम उनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहते। लेकिन जहाँ पर भी किसी भी व्यक्ति में ऐसी ऑडिटी हो, एबनॉर्मल्सी हो, आ, तो ये नॉर्मल नहीं माना जा सकता, ये सिम्टम्स खास तौर पर।
अच्छा, ज़्यादातर ये फियर से जुड़े ही हैं जो इमेजिनेशन से इल्यूजन हैं?
ज़्यादातर फियर से जुड़े हैं और उसकी वजह से व्यक्ति को बहुत डिस्ट्रेस होता है, यानी वो खुद भी घबराया होता है, खुद भी परेशान होता है, क्योंकि शुरू शुरू में तो उसको समझ ही नहीं आता कि उसके साथ क्या हो रहा है।
हम्म।
आ, उसको डर बहुत लगता है, उसको एंजाइटी बहुत होती है। आ, कई बार क्योंकि ये इंटरपर्सनल चीज़ों से जुड़े हुए हैं, उसको मान लीजिए लगता है कि उसके हस्बैंड या वाइफ उसके खिलाफ है, तो उसमें फियर के साथ साथ गुस्सा, आ, शक के साथ गुस्सा जो है वो भी आना शुरू हो जाता है।
शक,
लेकिन anxiety, fear and sometimes aggression, ये प्रेडोमिनेंट चीज़ें हैं जो कि इसमें पाई जाती हैं।
और कितनी जल्दी इलाज जो है वो ज़रूरी है?
एट the earliest मैं कहूँगा पहले दिन से, क्योंकि जितना लंबा खिंचेगा, और ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जो कि बाइपोलर डिसऑर्डर में फिर भी कुछ महीनों के बाद व्यक्ति नॉर्मल पे आ सकता है, अगर बार बार हो तो वो एपिसोड्स लंबे खींचते हैं, लेकिन बाय एंड लार्ज स्किज़ोफ्रेनिया में ऐसा पाया जाता है कि एक बार जब सिम्टम शुरू होते हैं तो वो धीरे धीरे बढ़ते जाते हैं, और सिम्टम्स बढ़ने के साथ साथ उसके जीवन में जो टूटना है नॉर्मलसी से, अ ब्रेक फ्रॉम रियलिटी, वो भी गहराई जाती है और उसकी वजह से फिर उसको बाहर जाके फिर से जीवन में जीना नॉर्मली मुश्किल होता जाता है।
आ, हम्म। हम्म।
तो वो जितना लंबा खींचेगा उतना ही कष्ट ज़्यादा।
एक्चुअली यहाँ ऐसा लगता है कि कम्प्लीटली रियलिटी से एक परे चला गया, जैसे हम, जैसे कहा डॉक्टर साहब ने कि आउट ऑफ माइंड हो जाना, बिल्कुल वो कनेक्ट ही नहीं हो रहा है, और हम ही नहीं, जो एक फैमिली है वही नहीं कनेक्ट हो पाती। ऐसे में एक्सेप्टेंस एंड then, because हमारे तो पहली बात जहन में यही आती है कि अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं है,
लेकिन इसमें भी जो हमें बहुत सारे लोग मिलते हैं कि जिनका रेगुलर अगर इलाज चल रहा है, it's not that they will be in that phase always, is that true?
या
This is the beginning when there is no treatment going on, तब वो इस सारे स्टेज में, वो तो फिर एक बीमारी ही है ना। सिर्फ होता ही है कि प्रॉपर ट्रीटमेंट, रेगुलर मेडिसिन, वो सब चले तो फिर बाय एंड लार्ज वो भी हमें नॉर्मल पे ही दिखेंगे बिल्कुल। हाँ, सिर्फ ये है कि वो उतना परफॉर्म नहीं करेंगे या करना नहीं चाहिए। क्यों? वो भी इसलिए क्योंकि उतना प्रेशर नहीं डालो किसी पे। इट्स लाइक अगेन, अगर मेरा एक हाथ कमज़ोर है किसी एक्सीडेंट की वजह से या किसी इंजरी की वजह से, तो फिर अब वो थोड़ा कमज़ोर ही रहेगा ना जीवन भर। तो हम ध्यान रखेंगे कि इस पे उतना प्रेशर नहीं डाल सकते, इससे वो वजन नहीं उठा सकते। किसी को स्लिप डिस्क है, डॉक्टर कहेगा अब आप बेंड नहीं करना। We so used to all this, हमें पता है कि ये जिसको हम कहेंगे एक छोटा सा हैंडीकैप आया मेरे जीवन में कि अब इस हाथ से ये ये नहीं करना, इतनी देर खड़ा नहीं होना, इतना बेंड नहीं करना। सिमिलरली इसको भी एक उसी रूप से लेना पड़ेगा। नॉट वेरी इजी एकदम से एक्सेप्ट करना, बट फाइनली जितना एक्सेप्ट करना शुरू करेंगे उतना ही हमारे लिए लाइफ और उस व्यक्ति के लिए लाइफ ईजियर हो जाएगी।
ईजी हो गया एक्चुअली।
अगर आज मुझे पता चले कि मुझे कैंसर है तो वो भी कोई इजी नहीं है मेरे लिए एक्सेप्ट करना, लेकिन जो एक्सेप्ट करते हैं और उसको फिर बहुत पॉजिटिवली लेते हैं वो फिर उससे हील भी हो जाते हैं और बहुत लंबे समय बहुत अच्छा चलते हैं। एंड कई बार तो बहुत साल जो डॉक्टर ने भी नहीं सोचा था उससे ज़्यादा उनकी लाइफ बिल्कुल नॉर्मल चलती है। तो माइंड का रोल तो बहुत बड़ा है। अब इसमें यह है कि शायद वो व्यक्ति खुद उतना पॉजिटिव भी ना सोच पाए तो फैमिली का रोल कितना इम्पोर्टेंट हो जाता है। कई बार फैमिली ही एक कोलैप्स ही हो जाती है, you know, as if it's big, we know it's big, but it's not something that we can not handle. Look at those families जिनके यहाँ जब बच्चा पैदा हुआ तभी वो बच्चा फिजिकली या मेंटली बिल्कुल ठीक नहीं था, लेकिन वो परिवार उस बच्चे के साथ बहुत खुश है, वो बच्चे को हर जगह अपने साथ फंक्शन में लेके जाते हैं, सब कुछ करते हैं। वो बच्चा भी जीवन में शायद कभी पूरा उस तरह से परफॉर्म नहीं करेगा, शायद सब कुछ जो, लेकिन the parents and the family accept that child as the child is उनको कितनी मेहनत करनी पड़ती है उस बच्चे के साथ, हर जगह कभी खुद उठाना पड़ता है, सब कुछ, लेकिन वो कितने प्यार से चलते हैं। हमें भी ये देखना होगा। सिर्फ ये है उस केस में, you know it happens from childhood, ये सडनली कम्स टू अस जब बच्चा 18 है, 20 है, लेकिन let's cross that phase and accept जितना करें। इसमें अगर हम डेली मेडिटेशन करते हैं, एक हायर सोर्स से कनेक्ट, because हमें पावर की ज़रूरत है, you know जितना भी हम खुद पॉजिटिवली, पेशेंट तो अभी करेगा ही नहीं, करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि हमारे पास आ, कुछ लोग ऐसे भी आते हैं जिनको सिजोफ्रेनिया है, जिनको ये सुनाई देता है कि जैसे भगवान उनसे बात कर रहा है, या जो इष्ट देवी देवता you know जिनको वो मानते हैं वो उनको कुछ कह रहे हैं।
हमें यानी पेशेंट या फैमिली? फैमिली।
फिर कई बार क्योंकि जैसे कहा ना वो इतना रियल साउंड होगा, जैसे you are talking to me, तो कहेंगे परमात्मा ने मुझे कहा है कि मुझे ऐसा करना है तो मुझे यही करना है। सो, इसीलिए वो तो इस समय ये सब चीज़ों में, हाँ, लेकिन जब वो ट्रीटमेंट लेके थोड़ा ठीक हो जाए तो वो अगर स्पिरिचुअल नॉलेज को लेते हैं तो एटलीस्ट अपनी थॉट प्रोसेस को, अपनी चीज़ों को एक्सेप्ट करना। लेकिन फैमिली तो डेफिनेटली नीड्स it ना। It's like हमारे घर में एक क्राइसिस आई है तो क्राइसिस को क्रॉस करने के लिए हमें पहले पावरफुल होना होगा। हम जितना पावरफुल होंगे, घर का वातावरण जितना लाइट होगा, हम जितना पब्लिक स्टिग्मा से नहीं डरेंगे, you know, उतना वो व्यक्ति भी उसको हैंडल करेगा। लेकिन हम ही इतना, you know, लोग क्या कहेंगे, ये क्या होगा, let's stop bothering about the world. ठीक है, मेरे घर में ये प्रॉब्लम आई है and I am going to face it, but लोग क्या कहेंगे बिकम्स अ बिगर स्टिग्मा, जिस वजह से हम उस बच्चे को या उस व्यक्ति को बाहर नहीं लेके जाते। बट फिर वो करने से उस व्यक्ति को खुद अपने लिए क्या लगने लगेगा कि yes there is something terribly wrong with me. And more acceptance, because that person might not behave और talk normal, you know, they can get violent, they can fight. Family को स्पिरिचुअल पावर की इसलिए ज़रूरत है। सपोज आप हैं मेरी फैमिली में और आपके साथ ऐसी बात चल रही है, अब मेरे तो जीवन की वैसे ही रिएक्टिव नेचर हुई है, छोटी छोटी बात पे गुस्सा आ जाना, छोटे, अब आप अगर जब मुझे कुछ कुछ अजीब कहेंगे, मुझ पर चिल्लाएंगे, मुझे कहेंगे कि मैं आप पे शक करती हूँ या मैं आपके साथ गल, जैसे उन्होंने कहा कि वो मुझे कोई फॉलो कर रहा है, तो मेरे पास उतनी स्टेबिलिटी नहीं है ना, मेरे पास उतनी स्टेबिलिटी नहीं है कि जब आप ऐसा कुछ मुझे कहेंगे I will be able to remain stable and then I will react. When I will react, आप रिएक्ट करेंगे, then there will be a fight. Suppose एक बच्चा मदर को जाके कहे आपने मेरे खाने में जहर डाला है, वो मदर ही रिएक्ट कर दे, रोने ही लग जाए, अपसेट ही हो जाए, वो खुद ही अपने आप में एक डिप्रेसिव स्टेज में चली जाए। So that power we need कि वो कुछ भी कहे, कैसा भी कहे, it's fine and you know it's absolutely, तो वो पावर हमें spirituality और मेडिटेशन दे सकती है। तो one is let's anyways do it in our life, लेकिन अगर जीवन में कुछ ऐसी क्राइसिस आई है तो हमें अपने आप को स्ट्रांग बनाना है, हमारी वो पावर उस व्यक्ति के लिए एम्पावरमेंट जरूर बनेगी।
अगर हम डेढ़ से दो परसेंट लोगों की बात करते हैं और अगर हम उनके परिवार वालों को, क्योंकि वो भी इससे अफेक्टेड हो रहे हैं, तो हम करीबन 10% लोगों की बात कर रहे हैं जिनके अपने परिवार में या बिल्कुल क्लोज किसी व्यक्ति को ये प्रॉब्लम है या वो खुद उससे जूझ रहे हैं। ये एक साइजेबल प्रोपोर्शन है और माइनॉरिटी नहीं है, और इसलिए ये सोचना कि लोग क्या कहेंगे, मेरा ख्याल है अब उस माइंडसेट से थोड़ा सा निकलने की ज़रूरत है।
हम्म।
दूसरी बात यह कि ये जो सिम्टम्स हैं, ये सिम्टम्स शुरू के हैं। अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट, और यहाँ पर इस प्रॉब्लम में दवा का एक बहुत बहुत मेजर रोल है, right in the beginning and continuously. तीन से चार हफ्तों में व्यक्ति के सिम्टम्स बेटर होने शुरू हो जाते हैं और आमतौर पे दो से तीन महीनों में नॉर्मली लोग स्टेबल होने शुरू हो जाते हैं, सिम्टम्स काफ़ी कम हो जाते हैं। रोल आ जाता है फैमिली का और समाज के और तबकों का, इंक्लूडिंग वर्क, क्योंकि अगर उस व्यक्ति की एक रूटीन है, अगर उसको ये फीलिंग है कि वो एक्सेप्टेड है as they are without any discrimination, तो उससे उनका जो कॉन्फिडेंस है वो बढ़ता है और उनके जो शक हैं, जो डर हैं, वो कम होने शुरू हो जाते हैं। आंकड़े दिखाते हैं, और इसके लिए काफ़ी समय से शोध रही है, there is something called expressed emotions, यानी जो परिवार वाले हैं या जो आसपास के लोग हैं, अगर वो नेगेटिव इमोशंस को ज़्यादा दिखाते हैं, बहुत गुस्सा करते हैं, आ, उस व्यक्ति के बारे में कटु शब्द बोलते हैं, उसको निगलेक्ट करते हैं, आ, उसको परिवार का हिस्सा नहीं समझते हैं, मजाक उड़ाते हैं।
उनका मजाक भी तो कितनी बार उड़ाते हैं।
और अनफॉर्चुनेटली फिल्मों ने इसमें एक बहुत बड़ा कई बार नेगेटिव रोल ही प्ले किया है कि उस व्यक्ति को एक ऑब्जेक्ट ऑफ ह्यूमिलिएशन बना के रखा गया है, या मेंटल हॉस्पिटल्स की कई बार बहुत ज़्यादा एक नेगेटिव सी तस्वीर जो दिखाई जाती है, तो उसकी वजह से समाज वाले लोग जो हैं अगर वो दिखाते हैं या परिवार दिखाते हैं तो उसकी रिकवरी मेडिसिन्स होने के बावजूद कम रहती है।
ओके।
और जो कल्चर थे, इंडिया एक ऐसा कल्चर रहा है जहाँ पे कि बाय एंड लार्ज फैमिलीज़ काफ़ी सपोर्टिव रही हैं, लेकिन अगर फैमिलीज़ नेगेटिव होती हैं या समाज नेगेटिव होता है तो उस व्यक्ति की प्रॉब्लम्स भी बढ़ती हैं, उसको ठीक होने में भी ज़्यादा देर लगती है या वो पूरी तरह से नॉर्मल नहीं हो पाता। तो यहाँ पे हमें ये जो साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट्स हैं उसका भी बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि इस व्यक्ति ने ना सिर्फ अपना कॉन्फिडेंस खोया है, उसके लिए जो जीवन जीने का तरीका उसने इतने सालों तक सीखा वो सडनली बदल गया।
हम्म।
आ, और वो बदल के उसमें उसकी मदद करके उसको नॉर्मलसी लाने में आसपास वालों का एक बहुत बड़ा रोल है।
और कहीं ना कहीं जो कांस्टेंट फियर में रह रहा है व्यक्ति, उसके लिए भी वो कोई ज़िंदगी आसान नहीं होगी। डॉक्टर शर्मा, अगर हम देखें, कई सालों से हम देख रहे हैं लाइफस्टाइल डिजीजेस की हम बात करते हैं कि हमारे लाइफस्टाइल में इतना बदलाव आया है कि पिछले 15-20 साल में हमारे जो फिजिकल इलनेसेस हैं वो इतनी ज़्यादा बढ़ गई हैं और उसके लिए हमने उसको चेंज करने की कोशिश की है। अब अगर हम आज हम ये पूरी श्रृंखला में जो बात करते आए हैं मेंटल इलनेसेस को भी, जैसा आप कह रहे हैं कि अब इतनी ज़्यादा बढ़ती हुई दिख रही हैं कि 10% लोग इफेक्टेड होना पॉपुलेशन के, that's a big amount. तो क्या कुछ ऐसी प्रिकॉशंस हैं, ऐसी चीज़ें हैं जो हमें अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस करें ताकि हम इन ये जो इतने आंकड़े हमारे सामने आते जा रहे हैं मेंटल इलनेस के भी, उन पर भी काम किया जा सके, क्योंकि नहीं तो आने वाले वक्त में ये और बढ़ते ही जाएंगे।
स्किज़ोफ्रेनिया में ख़ास तौर पे अगर हम लाइफस्टाइल की बात करें तो उसमें सही समय पर सोना, फिज़िकली एक्टिव रहना, एक रूटीन का बने रहना, आसपास वालों से संबंध बनाए रखना और किसी न किसी पर्पस को जीवन में लेकर चलना बड़ा इम्पोर्टेंट हो जाता है।
हम्म।
साथ ही साथ उनको एक पॉजिटिव फीडबैक दूसरों से मिलना कि वो कुछ अच्छा कर रहे हैं और जो छोटी मोटी एबनॉर्मेलिटीज़ हों उनको नज़रअंदाज कर देना और सही इलाज, ये ज़रूरी हो जाता है। स्किज़ोफ्रेनिया में ख़ास तौर पे ऐसा भी देखा गया है कि लोगों का वेट जो है वो बढ़ना शुरू हो जाता है, कुछ हद तक कुछ दवाइयों की वजह से और कुछ हद तक क्योंकि उन्हें अपनी ही सुध-बुध नहीं है, तो या तो वो बिल्कुल वेट लूज़ कर देते हैं शुरू के समय में ख़ास तौर पे, या फिर वो जो भी मिला और ख़ास तौर पे जंक फूड मिला, जिस समय मिला, देर में सोए, उस समय जो भी खाना खाया खा लिया, एक्सरसाइज नहीं हुई, तो वो बढ़ जाता है। स्किज़ोफ्रेनिया और टबैको सेवन का भी एक बहुत बड़ा आपस में संबंध देखा गया और उसमें अनफॉर्चुनेट बात यह है कि तंबाकू चाहे वो खाने का हो चाहे वो पीने का हो, सिगरेट बीड़ी, उसकी वजह से दवाइयाँ जो हैं जो कि मदद करती हैं व्यक्ति की, उनकी एफिकेसी कम हो जाती है, उसका असर कम हो जाता है। और क्योंकि वो एक एक्साइटमेंट पैदा करती हैं या कोई और भी अगर वो मादक पदार्थ ले रहे हैं, कई बार लोग अपने तनाव को ख़ास तौर पे शुरू शुरू में कम करने के लिए शराब का सेवन लेते हैं या कुछ और चीज़ों का करते हैं सेवन, तो भी उससे उनका जो सिम्टम्स हैं वो बढ़ जाते हैं। तो इस लाइफस्टाइल में ख़ास तौर पे मादक पदार्थ जितने भी हैं उनसे दूर रहना बहुत ज़रूरी हो जाता है। बट इवन अदरवाइज़ जो दूसरी साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हैं उनमें ऑफ कोर्स लाइफस्टाइल, जिसमें कि प्रॉपर टाइम नींद का, प्रॉपर टाइम एक्सरसाइज का, सही भोजन, एंड एक पर्पस ज़िंदगी का।
हम्म।
आध्यात्म वहाँ पे स्पेशली सिस्टर शिवानी ने बहुत अच्छे तरीके से कि परिवार वालों को किस तरह से सशक्त कर सकता है आध्यात्म। जो व्यक्ति स्किज़ोफ्रेनिया के सिम्टम्स हैं या उसको इस तरह के कुछ भ्रम हो रहे हैं, उसको अकेले बैठ के ध्यान में जाना बिल्कुल सही नहीं है। उससे इसके सिम्टम बढ़ेंगे और क्योंकि वो अपने में ही खोया हुआ है तो वो अपने में ज़्यादा खो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए कुछ देर के लिए उसकी कंसंट्रेशन बढ़ाने के लिए किसी के साथ कुछ देर के लिए वो आध्यात्म को इस रूप में कि मैं जीवन को अब आगे जो कि बदलाव आया है उसके बाद किस तरह से रीएडजस्ट करूँ, मैं अपने गोल्स किस तरह से सेट करूँ। कई बार दूसरों की मदद करने में आ, उनको बहुत खुशी मिलती है और उससे उनको ये एक फीलिंग कि मैं भी सक्षम हूँ वो हो सकता है। तो उस तरह से अगर वो, और कई बार शॉर्ट पीरियड्स के लिए अगर कमेंट्री के साथ आ, अपने सामने उनको अगर मेडिटेशन कराई जाए बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए, तो कुछ देर के लिए उनकी कंसंट्रेशन बढ़ सकती है। तो इस रूप से परिवार के लिए और व्यक्ति के लिए आध्यात्म थोड़ी सी मदद कर सकता है।
डॉक्टर शर्मा, एक बार अगर जो पेशेंट है उसको इफेक्ट हुआ, वो भय में गया, उसको अपने अपने ऐसे इल्यूजन्स हुए, उसके बाद दवाई ली और वो थोड़ा स्टेबल हुआ। जब स्टेबल हुआ, जैसे बाइपोलर में था, रियलाइजेशन कि मेरे को क्या हुआ था, उसका दुख, उसकी घबराहट, और अब जो मेरे अपने सपने थे वो टूट गए, मैं नॉर्मल जिंदगी नहीं शायद जी पाऊँ, तो वो सारा चीज जो पेशेंट है उसके लिए कितनी हार्मफुल होती है ये रियलाइजेशन?
ये रियलाइजेशन उसके लिए भी होती है और कुछ हद तक फैमिलीज के लिए भी होती है। तो एक तरह से क्योंकि वो व्यक्ति इन चीज़ों को पूरी तरह से नहीं सोच पाता, थोड़ा सा ठीक होने के बाद भी जब पूरा स्टेबलाइज होता है, सिम्टम्स बिल्कुल चले जाते हैं, उस समय शायद उसके साथ बैठ के ये बात उससे की जा सकती है। लेकिन पहले फैमिली, क्योंकि फैमिली आमतौर पे इन डरों से जब गुजरती है तो वो कहीं ना कहीं वो व्यक्ति को भी कहती है, या तो ये कि तेरी वजह से ये हो गया, हमारे परिवार में प्रॉब्लम आ गई, या तू आगे कुछ कर नहीं पाएगा, या हमारे बाद तेरा क्या होगा। तो वो डर जो है वो रोज़ जीता है। तो पहले फैमिली सशक्त हो जाए और उसमें मेरे ख्याल से ये बात को समझना कि जो भी हुआ आप उसे नहीं बदल सकते, लेकिन जो अब हो रहा है उसके साथ आप एडजस्ट कर सकते हैं।
कोई भी सिचुएशन इतनी ख़राब नहीं है कि वो जीने लायक नहीं है। और हर समय ज़िंदगी में नई बातें आती हैं और अगर ये प्रॉब्लम भी हुई है, ट्रीटमेंट से स्टेबल होने के बाद आप एक नई शुरुआत कर सकते हैं। जो आपने सोचा था शायद वैसा ना हो, लेकिन नई अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती हैं। तो जब ये फैमिली बात समझती है और उस प्रकार से व्यक्ति से कहती है और एक्सेप्ट करती है तो डिप्रेशंस नहीं आते। लेकिन वहाँ पर उसे और पर्सन जिसको कि प्रॉब्लम हुई है, उसको एक नई शुरुआत जल्द से जल्द, डिपेंडिंग ऑन वो क्या कर सकता है, करने की ज़रूरत पड़ती है। और जब वो फोकस उसका इससे शिफ्ट हो गए कि क्या हुआ से कि मैं क्या और अब आगे जाके पॉजिटिवली कर सकता हूँ, जिसमें उसे अच्छा लगता है, परिवार उसे बढ़ावा देता है और वो ऑन ग्राउंड रियलिटी देखता है और सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए साथ ही साथ दवा भी चल रही होती है, तो व्यक्ति स्टेबल हो सकते हैं। और मैं एक और चीज़ कहना चाहूँगा कि हमें इन व्यक्तियों से कई बार, मैं एज अ डॉक्टर बहुत बार इनसे सीखता हूँ कि जीवन में कोई भी सच्चाई फाइनल नहीं होती।
हम्म।
आ, कई बार बहुत कुछ होने के बाद भी आपके पास इतनी क्षमता है कि आप अपने लिए और दूसरों के लिए कुछ नयापन कर सकते हैं। एंड डिस्पाइट हैविंग डिफ़िकल्टीज, एक जी पाने का जो uh, एक फीलिंग है वो कई बार इनमें और इनकी फैमिली में बहुत बखूबी देखने को मिलता है। लेकिन उससे पहले वो जो विक्टिम मोड है, उससे पहले व्यक्ति को और परिवार को हटना ज़रूरी हो जाता है।
जैसे जिजीविषा कहते हैं कि जिजीविषा अगर है तो हम ज़िंदगी को किसी भी रूप में देख सकते हैं। Doctor Sharma, sister Shivani, thank you so much आज की पूरी बातचीत के लिए।
ओम शांति।
ओम शांति।
ओम शांति।